Hello students, today's topic is AM and PM आज हम अपना AM and PM का concept क्लियर करेंगे कि AM कौन से टाइम को बोलते हैं और PM कौन से टाइम को बोलते हैं पिछली क्लास में हमने टाइम को रीड करना सीखा था और हमने 12 आर क्लॉक की अकॉर्डिंगे को किया था अब आप यह देखो आपके घर में भी रहे हैं शाम के चार भज रहे हैं अगर आपको कोई बताए कि सुबह के चार है शाम TO तो पताचले अगर सीरफ पोर क्लोक लिखा हो तो रहिओ है की वो सुबह का टाइम है या शाम का टाइम है कई बार कई जगाफ़ ताइम के साथ जैसे यहां 4 हिग दिया है इसके साथ AM हिग देते हैं और कई बार इसकी जगाफे PM हिग देते हैं डन आपने कई जगा देखा होगा फिर अब यह AM और PM का क्या मतलब होता है इसका रीजन AM और PM इसलिए लगता है क्योंकि जब हुँ पहला और क्लॉक के अकोडिंग टाइम देखते हैं तो कोई भी टाइम दो बार आता है तो एक बज़ेगा तो वो सुबह के भी एक बज़ेंगे और दो बहर के भी एक बज़ेंगे कि AM है या PM है AM का मतलब जब सुबह का टाइम होता है सुबह हमें बताना होता है कि सुबह के चार बज़े है या सुबह के ग्यारा बज़े है तो हम AM का यूज करते हैं मॉर्मिंग के लिए AM का और afternoon और evening के लिए हम किसका यूज़ करते हैं पी-म का कैसे पता चलेगा वो भी देखते हैं हम रहे हैं 12 12 o'clock दो बार बच्छते हैं 12 एक तो तो बहर में और एक रात में जब रात के बारा बच्छते हैं तो हम उसे बोलते हैं 12 midnight क्या होते हैं 12 midnight 9 10 दूसरे बारा बच्छते हैं एक हम से क्या बोलते हैं क्या नूम क्या एक एक रात के बाराब बजे से लेकर दुपहान के तक यानि बारा के बाद एक बज़ेगा फिर दो, तीन, चार, पांच, छे ऐसे करते हुए जब दोबहर के बारा बुझते हैं उससे पहले का यानि रात के बारा बज़े से लेकर दोबहर के यानि नून के ट्वैलों क्लॉक तक हम क्या लिखते हैं एम यानि सूबे का टाइम ठीक है कही पे अगर लिखा रहेगा 11.40am अगर लिखा रहेगा यानि वो मॉर्णिक का टाइम है सुबह का टाइम बताने के लिए हम कौन सा बड़ यूज करते हैं अब दुपहर के बारा बज़े से लेकर रात के बारा बज़े तब इसमें आपका इवनिंग भी आ जाता है, नाइट भी आ जाता है इसको हम दिखाने के लिए यूज करते हैं पी-म क्या यूज़ करते है पि-म जैसे ही एक बज़ा अगर वहाँ पे पि-म लिखा रहे है एक के बाद तो यह हो जाएगा कि यह है आफ्टर नून दुपहर के एक बज़ रहे है और अगर यह 11 लिखा है 11.40 लिखा है जैसे 11.40 यहाँ भी 11.40 यहाँ भी यहाँ एम लिखा है याणि यह सुबह के 11.40 मिनट है और अगर यहाँ पि-म लिखा है याणि यह रात के 11.40 मिनट है अगेन आई रिपीट सुबह का टाइम बताने के लिए हम एम पर यूज़ करते हैं याणि दुपहर के 12.00 बज़े तक तो हम एम का यूज़ करते हैं ठीक है और दुपहर के बाद से लेकर रात तक का तो हम क्या बताते हैं पि-म अब जैसे आपके बुक के कोश्चन ले लेते हैं अगर आपसे कोई पूछे कि मॉर्णिंग के अंदर आपसे किसी ने पूछा मॉर्णिंग में आप 600 क्लोक उठते हैं ठीक है? आपके लिए दिया 600 क्लोक अब आपसे कोई पूछे कि यहाँ एम लगेगा या पि-म अभी बताया जो मॉर्णिंग का टाइम होता है उसके लिए हम क्या यूज़ करते हैं? ए-म फिर आपसे कोई बत बोले कि आप शाम को पांच बज़े खिलने जाते हैं पांच बज़े आप खिलने गए तो यह कौन सा है? ए-म है या पि-म है? अभी हमने क्या ला दोपहर के बारा बज़े तक तो ए-म होगा जैसे ही दोपहर के बार एक बज़े गा दो किस में आ जाते हैं? पि-म में तो शाम का टाइम भी किस में आ जाएगा? पि-म ड़न? तो आज हमारा ए-म होगा पि-म का है इससे रिलेटिड जितने कोशन है वो आप अपने बुग के अंदर ही करेंगे तेंगी